फारूक अब्दुल्ला अपने बयानों को लेकर काफ़ी चर्चा में रहते हैं और ऐसे ही फारूक अब्दुल्ला के 370 वाले बयान को लेकर सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दर्ज करवाई गई थी और इस याचिका को खारिज करते हुए सुप्रीम कोर्ट द्वारा कहा गया है कि सरकार से अलग राय रखना कोई देशद्रोह नहीं होता है। जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री और नेशनल कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष फारूक अब्दुल्ला को अब जाकर कोर्ट से राहत मिली है। हम आपको बता दें कि याचिका यह कहते हुए दर्ज करवाई गई थी कि फारूक अब्दुल्ला का बयान देशद्रोही है, जिसको सुप्रीम कोर्ट द्वारा साफ खारिज करते हुए याचिकाकर्ता रजत शर्मा पर पचास हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया गया है। दरअसल पूरी बात यह है कि रजत शर्मा द्वारा कहा गया था कि फारूक अब्दुल्ला कश्मीर में धारा 370 की बहाली के लिए चीन से मदद मांगना चाहते थे और इसी बात को नेशनल कॉन्फ्रेंस ने साफ-साफ मना करते हुए कहा है कि हम कभी भी धारा 370 की बहाली के लिए चीन की मदद नहीं ले सकते। और आगे मिली जानकारी के अनुसार हम आपको बता दें कि याचिकाकर्ता रजत शर्मा द्वारा कहा गया कि फारूक अब्दुल्ला द्वारा एक देशद्रोही बयान दिया गया है, जिसके लिए उनके ऊपर गृह मंत्रालय द्वारा कानूनी कार्यवाही करने के साथ उनकी संसद की सदस्यता भी खारिज कर देनी चाहिए। और इसी पूरे मसले को लेकर सुप्रीम कोर्ट द्वारा फारूक अब्दुल्ला को राहत देते हुए याचिकाकर्ता पर पचास हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया गया है। और देश और दुनिया की ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों के लिए जुड़े रहिए Punjab Kesari के साथ।